Hello friends, welcome to the desk. आज की हमारी स्टोरी है dispute over a shadow. Dispute यानी विवाद, शेडो यानी छाया, छाया पे विवाद। तो चलिए हम शुरू करते हैं स्टोरी। वंस, एक बार, अ ट्रेडर, ट्रेडर यानी व्यापारी होता है, had to go on a long journey. Journey यानी यात्रा। एक बार एक व्यापारी को एक लंबी यात्रा पर जाना था। ही उसने हायर्ड, हायर्ड यानी किराए पर लेना होता है। ही हायर्ड उसने किराए पर लिया अ डोंकी, डोंकी यानी गधा, एक गधा किराए पर लिया फ्रॉम अ पोटर, पोटर यानी कुम्हार, कुम्हार से। The trader also took the potter, took मतलब लेना होता है। व्यापारी ने कुम्हार को भी लिया, अलोंग, अलोंग यानी साथ में, to drive the donkey, drive यानी चलाना होता है, गधे को चलाने के लिए। It was summer, गर्मी का मौसम था, एंड the weather, weather यानी मौसम होता है, वॉज वेरी हॉट, हॉट यानी गर्म। गर्मी का मौसम था और मौसम जो था वह बहुत ही गर्म था। द ट्रेडर ट्रैवल्ड, ट्रैवल्ड यानी यात्रा करना होता है। व्यापारी ने यात्रा की ऑन डोंकी बैक, गधे के पीठ पे, टिल नून, दोपहर तक। Then तब, ही वांटेड, वांटेड यानी चाहना होता है, तब वह चाहता था टू रेस्ट, रेस्ट यानी आराम करना, आराम करना चाहता था, फॉर सम टाइम, कुछ समय के लिए। एज जैसे कि there was no tree around, around यानी आसपास, उनके आसपास कोई पेड़ नहीं था। ही डिसाइडेड, डिसाइडेड यानी तय करना होता है, उसने तय किया टू रेस्ट, आराम करने का, in the shadow of the donkey, गधे की छाया में उसने आराम करने का सोचा। बट लेकिन the owner was also in mood to rest. Owner यानी गधे का जो मालिक है, ऑनर यानी मालिक होता है, लेकिन गधे का जो मालिक है वो भी रेस्ट करने की, आराम करने की मूड में था। As there was no tree anywhere, anywhere यानी कहीं पे भी, कहीं पे भी होता है। एज यानी जैसे कि वहाँ पर कोई पेड़ नहीं था। The owner also wanted to rest in the shadow of the donkey. गधे का मालिक भी गधे की छाया में आराम करना चाहता था। सो, इसीलिए a dispute arose between the two.
सो, इसीलिए अ डिस्प्यूट डिस्प्यूट यानी विवाद अरोज अरोज यानी उठना होता है एक विवाद उठता है दो उन दोनों के बीच में बिटवीन यानी दोनों के बीच में। How can you refuse refuse यानी मना करना होता है तुम कैसे मना कर सकते हो द एनिमल्स शेडो इस गधे की छाया को कैसे मना कर सकते हो टू मी मुझे। तुम इस गधे की छाया को मुझे कैसे मना कर सकते हो? आराम करने से मुझे कैसे मना कर सकते हो? I have paid money to you paid यानी चुकाना होता है। मैंने इसके लिए तुम्हें पैसे दिए हैं। सेड द ट्रैवलर ट्रैवल यानी ट्रैवलर यानी यात्री। यात्री ने कहा no I won't let you enjoy the shadow enjoy यानी आनंद लेना होता है। नहीं, मैं तुम्हें छाया का आनंद लेने नहीं दूंगा। You have paid me for riding riding यानी सवारी करना होता है। द एनिमल ओनली तुमने मुझे सिर्फ सिर्फ इस इस गधे पे सवारी करने के पैसे दिए हैं। नॉट फॉर यूजिंग यूजिंग यानी इस्तेमाल करना। Not for using its shadow इसकी जो छाया है, इसका इस्तेमाल करने के लिए पैसे नहीं दिए हैं। Retorted the owner of the donkey retorted यानी प्रतिवाद करना होता है। गधे का जो मालिक है उसने प्रतिवाद किया। आफ्टर ट्रेडिंग हॉट वर्ड्स गर्मा गर्म बहस होने के बाद the traveller and the donkey's owner came to blow यात्री और गधे का जो मालिक था वे दोनों झगड़े पर उतर आए। दे ग्रैपल्ड ग्रैपल्ड यानी हाथापाई करना होता है। उन्होंने हाथापाई की विथ ईच अदर एक दूसरे से एंड एंड और इधर ऑफ देम और उन दोनों ने ट्राइड टू ट्राइड यानी कोशिश करना होता है, कोशिश की to knock the other down एक दूसरे को नीचे गिराने की कोशिश की। दो यद्यपि donkeys are known to be silly silly यानी मूर्ख होता है, गधे जो हैं वह मूर्ख माने जाते हैं। येट फिर भी this donkey was quite intelligent intelligent यानी तेज होता है। येट यानी फिर भी यह गधा जो था वह थोड़ा इंटेलिजेंट यानी तेज था। He was astonished वह आश्चर्यचकित था। एस्टोनिश्ड यानी आश्चर्यचकित होता है। At the short sightedness of both of man वह आश्चर्यचकित था उन दोनों आदमियों की अल्प दृष्टि को देख के। शॉर्ट साइटेडनेस यानी अल्प दृष्टि होता है।
सो, इसीलिए ही डिसाइडेड उसने तय किया टू टीच टीच यानी पढ़ाना होता है देम अ लेसन लेसन यानी पाठ होता है। उन दोनों का एक पाठ पढ़ाने का उसने तय किया। Finding both the man inattentive inattentive यानी असावधान होता है। दोनों को असावधान देख के द इंटेलिजेंट डंकी तेज गधे ने टुक टू हिज हिल्स उसने अपने पैर उठाए लिविंग देम उनको छोड़ते हुए इंगेज्ड विथ ईच अदर एक उन दोनों को एक दूसरे से झगड़ा करते हुए छोड़ के वह चला जाता है। या चला गया ऐसे भी बोल सकते हैं। एज अ रिजल्ट फलस्वरूप the traveller could not reach his destination destination यानी उस जगह जगह कह सकते हैं, उस स्थान कह सकते हैं, जहाँ पर ये जो ट्रैवलर है वो जाना चाहता था। फलस्वरूप यात्री जो है वह अपनी जगह पर नहीं पहुँच सक, सका। यहाँ पर रिच यानी पहुँचना होता है। And the donkey's owner lost his donkey और गधे का जो मालिक है वह अपने गधे को खो देता है। उसने अपने गधे को खो दिया। His only source of income वह उसका एकमात्र जरिया था कमाई का। नाउ अभी बोथ ऑफ देम उन दोनों ने केम टू रियलाइज रियलाइज यानी एहसास होना, उन दोनों को एहसास हुआ दैट कि they were quarrelling over a trifle quarrelling यानी झगड़ा करना होता है। ट्रिफल यानी छोटी सी छोटी सी बात पे वे झगड़ा कर रहे थे, उनको एहसास हुआ। They even tried to spot spot यानी ढूंढना कह सकते हैं हम यहाँ पर। उन्होंने ढूँढने की भी कोशिश की द डंकी गधे को बट लेकिन it was it was nowhere लेकिन वह कहीं पर भी नहीं मिला नो वेयर यानी कहीं पे भी नहीं था। सो, इसीलिए दे रिपेंटेड रिपेंटेड यानी पछताना होता है उनको पछतावा हुआ ऑफ their folly folly यानी मूर्खता उनको अपनी मूर्खता पर पछतावा हुआ। So moral of the story है it is unwise to quarrel over trifles छोटी सी बात पे झगड़ा करना बुद्धिमानी नहीं होती है। सो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.